political hypocrisy, राजनीतिक पाखंड। सबसे पहले समझते हैं hypocrisy या पाखंड क्या होता है। Hypocrisy या पाखंड का मतलब होता है दोहरे मानक। जैसे मानिए कि मैं अपने जीवन में अगर सफल होता हूं और कहता हूं कि बहुत मेहनत से सफल हुआ हूं, लेकिन अगर कोई अन्य सफल होता है और मैं कहूं कि किस्मत से सफल हुआ है, तो इसको कहते हैं पाखंड, क्योंकि दो तरह के आपने मानक बना रखे हैं। जब राजनीति के संदर्भ में यही आपका एटीट्यूड होता है तो उसको बोलते हैं राजनीतिक पाखंडता। जैसे कोई राजनीतिक दल यदि फ्री में कुछ बांट रहा है और उसको बोले कि ये वेलफेयर के लिए, लेकिन जब कोई और दल फ्री में बांटे कुछ तो उसको बोले कि पॉपुलिज्म के लिए, तो इसको बोलेंगे राजनीतिक पाखंड। और इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि सिद्धांत विहीन राजनीति, जिसको गांधी जी ने एक सामाजिक पाप के रूप में स्वीकारा है।